बना रहे हैं और इस दौरान जो हम कोडिंग कर रहे हैं वो हम विजुअल स्टूडियो कोड में लिख रहे हैं कोडिंग, और हम जो एपीआई को टेस्ट कर रहे हैं उसके लिए हम यूज कर रहे हैं postman. अब देखो, मैं आपको इस वीडियो में एक शानदार चीज बताने वाला हूं। आप postman को विजुअल स्टूडियो कोड में ही यूज कर सकते हो। जी हाँ, पूरा पूरा सेम फीचर, सारी चीजें एकदम डिट्टो डिट्टो, राइट। ये सारी चीजें, जितनी भी चीज आपको दिखाई दे रहा है, एकदम सेम यूजर इंटरफेस भी आपको मिलेगा और ये सारी चीजें आप विजुअल स्टूडियो कोड में ही यूज कर सकते हो। देखो, एक तो विजुअल स्टूडियो कोड ऐसे ही इतना शानदार है और इस चीज के आ जाने से और भी शानदार बन गया है, राइट। तो देखो, आप बिल्कुल ही वीडियो को मिस मत करना, एंड तक देखना, अच्छे से देखना और फिर आपको कमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है आपको, अगर आप postman को इसी जगह पे विजुअल स्टूडियो कोड में ही इंटीग्रेट करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पे एक्सटेंशन में, ओके। और यहाँ पर जा करके आपको सर्च करना है thunder client, ओके। आपको सर्च करना है thunder client. इस तरीके से जैसे आप थंडर लिखोगे ना, बस इतना ही लिखने से और स्पेस मारोगे जैसे, तो thunder client का ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको एक इस तरीके से सजेशन आ जाएगा, राइट। ये देखो thunder client, इस पे आपको क्लिक करना है और बेसिकली इस एक्सटेंशन को आपको क्या करना है, इंस्टॉल कर लेना है, ओके। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो मेरे को अनइंस्टॉल का ऑप्शन दे रहा है, मैं अनइंस्टॉल नहीं करना चाहूंगा क्योंकि ये बहुत ही शानदार चीज है, राइट। तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन मिल रहा होगा, आप यहाँ पे इंस्टॉल करना। जैसे आप इंस्टॉल कर लोगे तो इंस्टॉल करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे इस तरीके का आइकन दिख रहा होगा, ओके। आपको इसमें क्लिक करना है। आप अब जैसे क्लिक करोगे ना, क्लिक करने के बाद देखो इस तरीके से खुल के आएगा। अगर आपको नहीं आ रहा होगा ना, थोड़ा सा मे बी थोड़ा सा और थोड़ा सा अगर एक दो मिनट का टाइम अगर ले, अगर आपका प्रोसेस स्लो वगैरह है तो आप थोड़ा सा इसको इस तरीके से इधर उधर करना तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब आप यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करो और जैसे ही न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करोगे ना, देखना एक शानदार सा यूआई आएगा और एकदम क्या मस्त, एकदम पूरा देखने में एकदम पूरा शानदार लगता है, ठीक है ना। थोड़ा सा आप वेट करो, ये आएगा। ये डिपेंड करता है कि आपका प्रोसेसर या कितना फास्ट इस तरीके से। मेरा लैपटॉप थोड़ा स्लो है तो इस केस में यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है। देखो एकदम पूरा ऐसे ही आ रहा है ना। यहाँ पे देखो जो भी रिक्वेस्ट आपको करना है, get, post, put, delete, patch, सब कुछ है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो ये बॉडी भी यहाँ पे है, राइट। यहाँ पे आप जेसन फॉर्मेट में इस तरीके से चूज करके यहाँ पे डाटा भेज भी सकते हो, है ना। ऑथराइजेशन में यहाँ पे ऑथ में भी दिया हुआ, देखो बियरर टोकन भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, सारी चीज़ें हैं। जैसे कि मैं अभी कुछ टेस्ट करके बताता हूँ। जैसे कि मैं अभी यहाँ पे एक पिछले वीडियो में मैं आपको बता रहा था, आपको एक complete restful API build करने के लिए मैं सिखा रहा हूँ और अभी तक अगर आपने वो मेरा प्लेलिस्ट नहीं देखा है तो आप जाकर के देख लें। यहाँ पे कंप्लीट रेस्टफुल एपीआई बनाने के लिए सिखाया जा रहा है by using node.js, mongodb and express.js, okay. तो ये जो लास्ट में हमने देखा था कि user sign up and sign in के लिए, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो postman में कर रहा था ना, अब की बार मैं यहाँ पे कंट्रोल सी करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ इस सेम चीज़ को और यहाँ पे मैं करके दिखाता हूँ। तो आपको करना है पोस्ट रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट पे गए आप, पोस्ट पे गए और यूआरएल आप कॉपी पेस्ट मारो यहाँ पे, जो भी यूआरएल है आप इसको लगा दो यहाँ पे, हो गया। उसके बाद बॉडी पे जाऊँगा क्योंकि मुझे डाटा भेजना है, साइन अप करना है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा जेसन फॉर्मेट में मैंने क्लिक कर लिया, ओके। अब यहाँ पे मैं जेसन डेटा दूंगा, आप चाहो तो थोड़ा सा इसको नीचे कर सकते हो इस तरीके से, तो ये जगह बन जाएगा यहाँ पे, ओके। अब मैं ये डेटा यहाँ पे इसी तरीके से जेसन डाटा भेजता हूँ। कंट्रोल सी मैं कर लेता हूँ यहीं से, क्योंकि मैं टाइप नहीं करना चाहूँगा, टाइम बचा रहा हूँ। तो ये इस तरीके से हो गया, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसको चेंज कर देता हूँ, बस ए बी सी की जगह पे मैं कर देता हूँ एक्स वाई जेड, ओके, इस तरीके से। पासवर्ड में ये रहने देता हूँ, चलो ठीक है। आ, इसको भी बस मैं चेंज कर देता हूँ एक्स वाई जेड, राइट, इस तरीके से एक्स वाई जेड ये हो गया। आ, ये मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ कुछ भी इस तरीके से, राइट समथिंग, हाँ चलो ये हो गया, है ना। अब चलो ये जो इस तरीके से ना, अभी मैं सेंड करता हूँ इसको, देखना यहाँ, यहाँ पे मैं सेंड कर रहा हूँ, इस साइड में देखो रिस्पॉन्स आएगा अभी, ओके देखो बढ़िया है ना, ये देखो रिस्पॉन्स आ गया, ये एड हो गया, ये यूज़र रजिस्टर हो चुका है। ये देखो आईडी, यूज़र नेम, पासवर्ड, इस तरीके से सारा, देखो पासवर्ड हैश में, ये हैश कोड में जो इस तरीके से मैंने कोड लिखा हुआ था ना एपीआई में, तो ये इस तरीके से देखो सेव हो रहा है, राइट। तो ये पूरा हो गया। अब चलो मैं साइन अप कर दिया, तो साइन इन भी करता हूँ, है ना, मैं साइन इन भी करके दिखाता हूँ। तो लॉगिन वाला जो चीज़ है ना, मैं उसको यहाँ पे लॉगिन का यूआरएल को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे आ, आया, यहाँ पे यूआरएल को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, राइट, और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी, है ना, इस तरीके से, ओके, ये भी हो गया। आ, उसके बाद मैं यहाँ पे आ, इसके बॉडी में जो डाटा था ना, मैं उसको उठा लेता हूँ। एक्चुअली आपको चेंज करना पड़ेगा ये, है ना, तो मैं इसके बॉडी में अभी ये ये इसको मैं चेंज करता हूँ, ठीक है ना, मैं ये पूरा का पूरा चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे इस तरीके से। तो ये यूज़र नेम और ये पासवर्ड, ओके। तो मैं यहाँ पे एक्स वाई जेड दिया था, तो बिल्कुल एक्स वाई जेड इस तरीके से देना है। अब मैं इसको सेंड करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो आप गेट रिक्वेस्ट वगैरह भी सारा कर सकते हो। अब सबका सब मैं कर दूंगा तो आप क्या करोगे, ठीक है, आप भी टेस्ट करो। देखो ये हो गया ना शानदार, देखो टोकन मेरे को मिल रहा है, लॉगिन हो गया सक्सेसफुली, ओके। तो ये ना एकदम मस्त काम कर रहा है। अब अगर मैं आगे कुछ मिडिल वेयर लगा कर रखा हूँ तो ऑथ में जा करके मैं यहाँ पे बीआर टोकन लगा करके बाकी रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, गेट पुट पोस्ट सब कुछ है, आप खुद से करो। देखो यहाँ पे जितने भी हिस्ट्री वगैरह ना, सारा कुछ यहाँ पे इस तरीके से आते जा रहा है, एकदम मस्त है, शानदार है, फास्ट काम करता है। अब जरूरत ही नहीं है ना कि आप ये एक एक्स्ट्रा सा चीज़ खोल के रखो नीचे, आ, स्लो भी काम करने लगता है लैपटॉप वगैरह, है ना, बहुत सारी चीज़ें आप खोल के रखते हो तो, तो ज़रूरत ही नहीं है, आप इधर ही टेस्ट कर सकते हो, समझ गए। तो अगर आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और चाहते हो कि मैं ऐसे और भी वीडियो लेकर के आऊँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करके जरूर बताओ और वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों में, राइट। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है और ऐसे बहुत सारे वीडियोस आते रहेंगे। बेल आइकन को भी प्रेस कर लो सो that कि जैसे ही न्यू वीडियो आए आपको मिल जाए। Okay, bye bye, thank you.